देश के संतुलित विकास के लिए ये बहुत ही आवश्यक है कि देश के गांव में रहने वाला किसान सशक्त हो और एक सशक्त किसान के बिना न्यू india का सपना अधूरा रहेगा। और इसलिए सरकार 2022 तक किसानों की आमदनी दुगुनी करने पर के लक्ष्य पर काम कर रही है। और इसलिए अब कृषि योजनाओं के अप्रोच में बदलाव करते हुए उन्हें प्रोडक्शन सेंट्रिक होने के साथ ही इनकम सेंट्रिक भी बनाया गया है। आज सरकार बीज से लेकर के बाजार तक किसान के साथ खड़ी है। पानी की एक एक बूंद के इस्तेमाल पर जोर है। ऑर्गेनिक खेती हो, क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन को बढ़ावा दिया जा रहा है। किसानों को मिट्टी की सेहत की जानकारी के लिए अब तक 9 करोड़ से ज्यादा किसानों को सॉइल हेल्थ कार्ड दिए जा चुके हैं। ई नैम योजना के तहत देश भर की 500 से ज्यादा कृषि मंडियों को ऑनलाइन जोड़ा जा रहा है। अभी हाल ही में प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना भी शुरू की गई है और इसका मकसद देश में भंडारण की समस्या से निपटना और फूड प्रोसेसिंग को बढ़ावा देना, वैल्यू एडिशन करना। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के माध्यम से ये सुनिश्चित किया जा रहा है कि अगर किसी वजह से फसल खराब हो गई तो किसानों को जिंदगी भर आफत से गुजरना न पड़े। किसानों को सूदखोरों के चुंगल से निकालने के लिए सबसे कम ब्याज दरों पर कर्ज दिया जा रहा है। आप देखेंगे कि सरकार के प्रयास इसलिए हैं कि किसान खेती से जुड़ी चिंता से बाहर निकले, उसका किसानी का खर्च कम हो, आमदनी बढ़े। जब देश का अन्नदाता चिंता मुक्त होगा तो देश भी विकास की नई ऊंचाई प्राप्त करके रहेगा ही।